18 घंटे तक बांदीकुई थाने में बंधी रही भैंस, मालिकाना हक को लेकर दो जनों में विवाद, मंदिर में कसम खाने की बात पर एक मुकरा। दौसा जिले के बांदीकुई में सोमवार को एक अजीबोगरीब वाकया सामने आया है। यहाँ एक भैंस के दो मालिक बन गए, जिसके बाद मामला थाने तक पहुँच गया। करीब 18 घंटे तक भैंस थाने में एक पेड़ से बंधी रही और इस पर विवाद चलता रहा कि भैंस किसकी है। दोनों पक्षों से पूरा परिवार थाने में इकट्ठा हो गया और अपने अपने दावे करने लगा। कोई हल ना निकलते देख थाने के हेड कांस्टेबल हरि सिंह ने कहा कि वो इसकी मेडिकल जांच भी करवा सकते हैं, अन्यथा जिसकी भैंस है वह मंदिर में कसम खाए। इसके बाद एक पक्ष अपनी बात से मुकर गया, तब जाकर भैंस के मालिक का फैसला हुआ। हुआ यूँ कि बडियाल कला निवासी विनोद मीणा की तीन दिन पहले घर से भैंस चोरी हो गई थी। रविवार शाम को शहर से पंचमुखी जा रहे रोड पर एक लोडिंग टेंपो से ले जाते उसे दो भैंस दिखी। विनोद मीणा सहित अन्य ने पीछा कर टेंपो रुकवा लिया और इसमें एक भैंस खुद की होने की बात कहकर पुलिस को बुला लिया। पुलिस मौके पर पहुँची और भैंस सहित टेंपो को थाने में ले आई, जहाँ विवाद काफी बढ़ गया और कोई फैसला नहीं हो सका। ऐसे बने एक भैंस के दो मालिक। लोडिंग टेंपो में भैंस ले जा रहे मदन बंजारा निवासी मोतीवाड़ा ने बताया कि वह दोनों भैंस खरीद कर लाया है। जिस भैंस को विनोद अपनी बता रहा है वह भैंस उसने पामाड़ी के सरवाला ढाणी के रामजी लाल सैनी से अट्ठाईस हजार रुपये में खरीदी है। इस पर बांदीकुई पुलिस ने रामजी लाल सैनी को सोमवार सवेरे थाने के लिए बुला लिया। वह थाने पहुँचा, जहाँ दोनों ही पक्ष वापस भैंस पर अपना अपना दावा करने लगे। पुलिस ने जांच के लिए दोनों परिवार की महिलाओं को बुलाया तो वो भी भैंस को देखकर अपनी अपनी बताने लग गई। रामजी लाल सैनी के घर से आई महिलाएँ कहने लग गई कि ये भैंस इसलिए हमारी है कि इसकी फसली दबी हुई है, जबकि विनोद के घर से आई महिलाएँ कहने लग गई कि ये भैंस इसलिए हमारी है कि इसका एक सींग मुंडा हुआ है। कसम खाने की बात पर सुलझा है मामला। दोनों पक्षों के भैंसों को अपनी अपनी बताने पर जांच अधिकारी हरि सिंह ने कहा कि भैंस की डीएनए जांच कराएँगे और दोनों पक्षों को हेड़ा खेड़ी मंदिर ले जाकर ईमान धर्म उठवाऊंगा। उन्होंने कहा कि अभी भी बता दो भैंस किसकी है, झूठ बोलेंगे तो ईश्वर माफ नहीं करेगा। इस पर विनोद कुमार पक्ष की महिलाओं फिर से भैंस को देखा और कहा कि यह भैंस उनकी नहीं है। तब जाकर मामला शांत हुआ। खरीदार को सौंपी भैंस। जांच अधिकारी ने बताया कि दोनों पक्षों से जांच करने के बाद सामने आया कि भैंस को मदन बंजारा मोतीवाड़ा ने रामजी लाल सैनी सरबाला की ढाणी से खरीदा था। इस पर दोनों भैंसों को मदन को सौंप दी गई हैं।